मेरे YouTube channel astro Naresh पर आपका स्वागत है। मैं हूं नरेश कुमार और बात हो रही है शनिदेव के गोचर की। शनिदेव का गोचर जो है वो 17 जनवरी को होने जा रहा है और इस गोचर के साथ ही मीन राशि के ऊपर शनि की साढ़े साती शुरू हो जाएगी। लेकिन आपके लिए सिंह राशि के लिए ये गोचर कैसा रहेगा ये बताएंगे आगे, लेकिन सबसे पहले जानते हैं कि इस पूरा साल शनि का गोचर किस तरीके से रहेगा। 17 जनवरी को कुंभ राशि में आएंगे। हालांकि कुंभ राशि में शनि का गोचर पिछले साल अप्रैल में ही शुरू हो गया था, लेकिन बीच में वक्री होते हुए मकर राशि में चले गए थे। अब दोबारा से 17 जनवरी को कुंभ राशि में गोचर करना शुरू करेंगे। कुंभ राशि शनिदेव की अपनी मूल त्रिकोण राशि है और यहाँ पर शनिदेव बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं। और ये चीज़ जो है, जब शनि का गोचर होगा, जैसे ही शनि का गोचर होगा उसके एक महीने के भीतर ही यानी कि 12 फरवरी के आसपास शनि जो है वो अस्त हो जाएंगे, क्योंकि सूर्य का गोचर यहाँ से चल रहा होगा। सूर्य शनि को अस्त कर देते हैं। आगे जब सूर्यदेव निकल जाएंगे 17 मार्च को तो शनि उदय हो जाएंगे। इसके बाद शनि 17 जून को अस्त वक्री हो जाएंगे। वक्री होने के बाद 4 नवंबर को दोबारा उदय होंगे, यानी कि पूरे एक साल के भीतर चार महीने के आसपास, सवा चार महीने के आसपास शनि वक्री अवस्था में रहेंगे, एक महीना अस्त अवस्था में रहेंगे, बाकी पूरा साल कुंभ राशि में ही गोचर करेंगे, वक्री होकर पीछे नहीं जाएंगे। तो इस पूरे गोचर का और पूरी दुनिया पर क्या असर होगा ये भी जानेंगे और आपके ऊपर क्या असर होगा ये भी आगे आगे बताएंगे सिंह राशि के जातकों के लिए। शनि ने पिछले साल 18 फरवरी के दिन जो है वो धनिष्ठा नक्षत्र में गोचर करना शुरू किया था। धनिष्ठा नक्षत्र मंगल का गोचर है, मंगल का नक्षत्र है और मंगल और शनि आपस में शत्रु भाव रखते हैं। जैसे ही धनिष्ठा नक्षत्र में शनि का गोचर शुरू हुआ उसके छह दिन के बाद रूस ने रशिया के ऊपर अटैक कर दिया। अब वो लड़ाई अभी तक चल रही है क्योंकि शनि जो है वो अभी भी मंगल के नक्षत्र में है। ये नक्षत्र परिवर्तन करेंगे मार्च मिड में। जैसे ही धनिष्ठा नक्षत्र छोड़ेंगे 14 मार्च के आसपास ये शतभिषा नक्षत्र में, राहु के नक्षत्र में जाना शुरू कर देंगे और इस नक्षत्र में आने के बाद यूक्रेन और रशिया का कन्फ्लिक्ट जो चल रहा है वो थम सकता है। इसके बाद हम थोड़ी सी पॉजिटिविटी की उम्मीद कर सकते हैं दुनिया में, क्योंकि इसके कारण सप्लाई चेन पूरी दुनिया में डिस्टर्ब हुई है, महंगाई बहुत बड़ी है, जो सेंट्रल बैंक्स हैं दुनिया के सबको इंटरेस्ट रेट रेज करने पड़े, उसके कारण सबकी जो है वो इनकम के ऊपर थोड़ा सा असर पड़ा है हम सबकी, और ख़ासतौर पर IT sector में बहुत नुकसान हुआ है, बड़े स्तर पर ले ऑफ हो रहे हैं। तो ये पोजीशन हम आने वाले तीन महीने के बाद इंप्रूवमेंट की तरफ जाती हुई देख सकते हैं। ये तो था इसका दुनिया के ऊपर असर क्या होगा, लेकिन आपके ऊपर क्या असर क्या होगा, सिंह राशि के ऊपर क्या असर होगा, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। सिंह राशि के जातकों के लिए शनि इस समय छठे भाव से गोचर कर रहे हैं। शनि का गोचर 3, 6, 11 में अच्छा होता है। इसका मतलब यह है कि आपका जो गोचर शुरू होगा सप्तम में वो परिभाषा के हिसाब से, ज्योतिष की परिभाषा के हिसाब से अच्छा नहीं है। लेकिन क्या ये ढाई साल या मार्च 2025 तक का जो समय है वाकई में ये शुभ हो जाएगा? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है।
ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि सिंह राशि के जातकों में कई ऐसे जातक होंगे जिनकी कुंडली में अष्टक वर्ग में हम जाएंगे, जिनको कुंडली स्टडी करनी आती है प्रॉपर, जो एस्ट्रोलॉजी समझते हैं वो आपको बता सकते हैं आपकी कुंडली में अष्टक वर्ग में जाकर शनि ने कुंभ राशि में कितने मार्क्स दिए हुए हैं। यदि शनि के मार्क्स आपकी कुंडली में कुंभ राशि में पाँच से ज़्यादा हैं, छः हैं, सात हैं, आठ हैं, तो ये गोचर आपको कुछ नहीं कहेगा, इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, यदि शनि का मार्क्स वहाँ पर एक है, दो है, तो वो नेगेटिव मार्किंग है, वहाँ पर आपको इंपैक्ट पड़ सकता है। क्या इंपैक्ट पड़ेगा ये आपको बताते हैं। जब शनि सप्तम भाव में गोचर करते हैं तो शनि की तीसरी दृष्टि आपके भाग्य स्थान के ऊपर जाती है। इसका मतलब यह है कि भाग्य स्लो हो जाएगा। भाग्य स्लो होने का मतलब है आपने किसी चीज़ के लिए अटेम्प्ट किया है लेकिन वो उसका रिजल्ट आपको उतनी तेजी से नहीं मिलेगा जितनी तेजी से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो वहां पर भाग्य स्थान पर शनि की दृष्टि है। नौवां भाव जो होता है वो आपके ट्रैवल का भाव होता है, आपके अध्यात्म का भाव होता है, आपके रिलीजन का भाव होता है, रिलीजियस ट्रैवल यहीं से देखा जाता है। तो वहाँ पर सारी चीज़ें, जब भी आप कहीं प्लान कर रहे हैं कहीं बाहर जाने के लिए, या मान लीजिए आप अमरनाथ यात्रा जा रहे हैं, चार धाम यात्रा जा रहे हैं, कहीं किसी भी इष्ट देव जहाँ पर जिसे आप मानते हैं वहाँ पर जा रहे हैं, तो हो सकता है कि रास्ते में आपको कोई ना कोई दिक्कत हो जाए, हो सकता है कोई डॉक्यूमेंटेशन में दिक्कत हो जाए, हो सकता है ट्रैवल में कोई प्रॉब्लम हो जाए। तो ये इस चीज़ के लिए आपको सिंह राशि के जातकों को मानसिक तौर पर तैयार रहना पड़ेगा कि ये चीज़ हो सकती है। लेकिन शनि जिस भाव में आते हैं उस भाव को मजबूत कर देते हैं। यदि आपका प्लान लंबी यात्रा का है तो शनिदेव आपको अगले दो साल में विदेश की लंबी यात्रा जरूर करवाएंगे। ये विदेश की यात्रा जो लंबी यात्रा होती है वो सप्तम भाव से देखी जाती है। इस भाव में आकर शनि पूर्ण दिग्बली हो जाते हैं और पूरी मजबूती के साथ वहां पर आपको उसका रिजल्ट देते हैं। तो लेकिन शनि की दृष्टि जहां पर जाती है वो वो घर थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है। दूसरा जो दूसरी जो दृष्टि पड़ेगी शनिदेव की, सीधी सातवीं दृष्टि आपके लगन के ऊपर पड़ेगी, यानी कि चंद्रमा के ऊपर पड़ेगी। चंद्रमा के ऊपर शनि की दृष्टि होने का मतलब है कि आप आलसी हो जाएंगे। हो सकता है कि आप आज का काम कल के ऊपर करना छोड़ दें, हो सकता है कि आप आपके सामने अपॉर्चुनिटी और आप उस अपॉर्चुनिटी को ही ग्रैब ना करें। तो आलस नहीं करने का, ये जब भी आपको लगे कि आप आलसी हो रहे हैं तो ये शनिदेव का इंपैक्ट है, ये ये चीज़ आपको अवॉइड करनी है, क्योंकि शनिदेव की जब सीधी दृष्टि जाती है चंद्रमा के ऊपर तो आपको थोड़ा सा मंदगामी बना देते हैं, क्योंकि शनि खुद मंदगामी ग्रह है। दूसरी चीज जो शनिदेव करते हैं, लगन के ऊपर दृष्टि, आपको जिद्दी बना देंगे। आप किसी भी चीज के ऊपर अननेसेसरी स्टैंड ले लेंगे जो शायद ठीक नहीं होगा। आपका व्यू पॉइंट आपको लगेगा कि ठीक है, सामने वाले को लगेगा कि ये नहीं ठीक है, तो आपने यदि उस चीज के ऊपर स्टैंड ले लिया तो हो सकता है कि आप वहां पर गलती कर जाए। उस समय नहीं पता लगता इंसान को कि वो गलती कर रहा है, लेकिन बाद में जब रियलाइज होता है तो चीज़ें काफ़ी आगे निकल चुकी होती हैं। तो ऐसी स्थिति यदि आए, कोई कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति आए जहां पर लगे कि आपका ओपिनियन और दूसरे का ओपिनियन डिफरेंट है, तो आपको अपने ओपिनियन के साथ साथ दूसरे का ओपिनियन भी सुनना पड़ेगा, सुनना चाहिए, क्योंकि प्लानिटरी पोजीशन आपकी कुंडली में ऐसी है कि वो आपको जिद्दी बना देगा, और जिद करेंगे तो जिद के साथ नुकसान हो जाता है लाइफ में। थोड़ा सा काम रहने के लिए थोड़ा सा कूल रहना पड़ेगा इसके लिए आपको।
शनि की जो तीसरी दृष्टि यानी कि आखिरी दृष्टि जाएगी दसवीं वाली, वो जाएगी आपके चौथे भाव के ऊपर। चौथा भाव क्या होता है? चौथा भाव आपकी प्रॉपर्टी का भाव है, चौथा भाव आपकी एसेट्स का भाव है, चौथा भाव सुख स्थान है, चौथा भाव आपकी मदर का स्थान है। तो इन सारे सिग्निफिकेंस में आपको थोड़ी सी डिस्टर्बेंस देखने को मिल सकती है। यदि आपकी मदर की तबीयत अच्छी नहीं है तो शनि यहाँ पर आकर और थोड़ा सा काम खराब कर सकते हैं, क्योंकि दसवीं दृष्टि जब शनि की जाती है तो आपका, आपकी मदर की हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ होती है। आप यदि प्रॉपर्टी खरीदने का प्लान कर रहे हैं, कोई एसेट खरीदने का प्लान कर रहे हैं, कोई गाड़ी खरीदने का प्लान कर रहे हैं, उसमें डिले हो सकता है। यदि आप गाड़ी नहीं लेकर आ रहे हैं सत्रह जनवरी के बाद, सिंह राशि के जातक हैं, तो हो सकता है कि गाड़ी या बाहर आते ही पुरानी हो जाए। मीन पुरानी इन द सेंस उस पर कोई खरोंच आ सकती है, उस पर कोई प्रॉब्लम आ सकती है, कोई मीन वो नई नहीं रह पाएगी। तो इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं जब शनि का ट्रांजिट सप्तम में हो रहा होता है। चौथा भाव हेल्थ के वाइज, हेल्थ के लिहाज से मैं बता रहा हूं, क्योंकि लगन के ऊपर शनि की दृष्टि है तो ऑब्वियसली हेल्थ कॉम्प्रोमाइज थोड़ी बहुत हो जाती है। चौथा भाव क्या है? चौथा भाव आपकी चेस्ट है, चौथा भाव आपका हार्ट है। तो यदि आपको ब्लड से रिलेटेड कोई भी इशू है ऑलरेडी पहले से, मान लीजिए आपका बीपी प्रॉब्लम कर रहा है, आपको शुगर है, कोई ब्लड में और कोई दिक्कत आ रही है, तो इसको थोड़ा सा सीरियसली लीजिए, क्योंकि ये यहाँ पर दो साल रहेंगे और यहीं पर दृष्टि रहेगी शनिदेव की। जब यहाँ पर शनिदेव की दृष्टि रहेगी तो हो सकता है कि आपको कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाएं। यदि आपके ब्लड में किसी तरह का कोलेस्ट्रॉल में वृद्धि है या किसी भी तरह की चीज़ है, तो इसको नॉर्मली मत लीजिए, इसको नॉर्मली मत लीजिए, सीरियसली लीजिए। इसके ऊपर थोड़ा सा डायग्नोस जरूर करवाइए, क्योंकि ये प्रॉब्लम आगे जाकर बढ़ सकती है। शनिदेव की दृष्टि यहाँ पर दो साल ही रहनी है, तो इस इस चीज़ में आपको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा। तो सिंह राशि के जातकों के लिए ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखने वाली होंगी शनिदेव के गोचर के कारण। हालांकि सारे शनिदेव सिंह राशि के जातकों के लिए गोचर अशुभ नहीं है, मीन तीन छः ग्यारह में शुभ होता है, इसका मतलब यह नहीं कि केंद्र में अशुभ हो जाएगा। वैसे भी केंद्र का स्थान, वो जो सप्तम स्थान है, वो शनि वहाँ पर दिग्बली होते हैं। यदि वहाँ पर मार्क्स ज़्यादा है, मैंने चाहे पहले भी बताया कि अष्टक वर्ग में, तो शनि का बहुत ज़्यादा नेगेटिव असर नहीं आएगा। और यदि आपकी दशा अच्छी चल रही है तो भी नेगेटिव असर नहीं आएगा। लेकिन दशा भी यदि प्रतिकूल है और मार्क्स भी वहाँ पर शनि के कम है ग्यारह राशि में अष्टक वर्गा में, और जाकर गोचर भी अशुभ शुरू हो गया, तो फिर चीज़ें दिक्कत दे सकती हैं। इसलिए आप अपनी कुंडली का एनालिसिस किसी अच्छे विशेषज्ञ से ज़रूर करवाइए। और आपको ये कंटेंट कैसा लगता है इस पर अपनी राय मुझे ज़रूर दीजिए। पेज को सब्सक्राइब जरूर करिए, वीडियो यदि अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर करिए, कमेंट ज़रूर करिए। मुझे आपके सुझावों का इंतज़ार रहेगा। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।